Hello friends, this is Jyoti verma. In this video we will start with Erikson theory, uh, जिसका नाम है psycho social development theory. Last video में हमने पढ़ी फ्रॉइड की थ्योरी जो बेस्ड थी साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट, और ये थ्योरी बेस्ड है psycho social development यानी सामाजिक विकास। एक बच्चे के बर्थ के बाद उसको आ, समाज से जुड़ना होता है, अपनी फैमिली से जुड़ना होता है, अपने स्कूल से जुड़ना होता है, और उसका जो डेवलपमेंट होता है सोशल डेवलपमेंट, वो सबसे पहले अपने घर से ही, अपने पेरेंट्स के द्वारा ही स्टार्ट होता है। Then वो थोड़ा बड़ा होता है तो वो समाज समाज में जाता है और उसके बाद वो स्कूल में जाता है। तो स्कूल से और समाज से उसको जो जो प्रेरणा मिलती है या जो जो बातें सीखने को मिलती हैं उससे उसका डेवलपमेंट होता है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हमें बच्चों को पॉजिटिव बिहेवियर का बनाना है, यानी उसे एक अच्छा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराना है। एरिक्सन की थ्योरी psycho social development पर बेस्ड है, यानी सामाजिक विकास पर आधारित है। सामाजिक विकास का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? सामाजिक विकास विकास का मुख्य उद्देश्य होता है सामाजिक वातावरण में रहकर समाज के साथ या सामाजिक तौर पर लोगों से रिलेशन क्रिएट करना, उनसे संबंध बनाए रखना। बच्चों को हम जैसा एनवायरनमेंट देंगे बच्चे उसी तरह अपने बिहेवियर को अडॉप्ट करेंगे। एरिक्सन ने फ्रॉइड की थ्योरी को देखा और उसके बाद उसने अपना विचार रखा इसके लिए। तो जो एरिक्सन थे उन्होंने नाइनटीन ज़ीरो टू से लेके नाइनटीन फोर्टी फोर तक इनका जो टाइम पीरियड था, और इन्होंने फ्रॉइड की जो साइकोसेक्सुअल थ्योरी थी उसको कन्वर्ट किया psycho social theory में। उन्होंने इसमें अपने व्यूज़ दिए और उनके सिद्धांत को बदल के अपना ये सिद्धांत क्रिएट किया। उनका भी मानना था कि ईगो जो होता है वो हमारे विकास में भागीदारी होता है, यानी हमारे विचार, हमारे कौशल, हमारी स्किल्स, हमारी जो थिंकिंग होती है वो ईगो को लेकर ही चलती है। मतलब हमारा जो ईगो है हम उसको पॉजिटिव बना रहे हैं या नेगेटिव बना रहे हैं तो वो उस पर बल देते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे पढ़ेंगे एरिक्सन की जो थ्योरी है psycho social development theory, उसकी फर्स्ट स्टेज। उसकी फर्स्ट स्टेज है zero to one and half years, यानी डेढ़ साल तक, जिसमें होता है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, मतलब विश, विश्वास बनाम अविश्वास। इसमें बच्चे होप को सबसे आगे रखते हैं, यानी उम्मीद, फीलिंग होती है उनकी, आइडेंटमेंट होती है इनकी। जन्म के बाद बच्चा जब बारह महीने तक यानी एक साल तक का होता है तो वो अपने पेरेंट्स पर डिपेंड होता है, वो हर चीज़ के लिए अपने पेरेंट्स पर डिपेंड होता है।
वो उन पर एक तरीके से विश्वास रखता है, भरोसा रखता है कि जब उनको भूख लगेगी तब उनको दूध दिया जाएगा, जब उनको किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो वो उन्हें प्रोवाइड कराई जाएगी। तो शिशु उस समय अपने पेरेंट्स पर निर्भर होता है कि उसकी जो माता है वो उसकी देखभाल करेंगी, वो उन्हीं पर निर्भर रहता है। उस टाइम उसको ट्रस्ट होता है कि हाँ, हमें हर चीज़ समय पर प्रोवाइड कराई जाएगी। नेक्स्ट स्टेज हम पढ़ेंगे जो डेढ़ साल से तीन साल तक है, ऑटोनॉमी वर्सेस शेम, मतलब स्वायत्तता बनाम हीनता या संदेह। बच्चे जब थोड़े बड़े होते हैं तो वो अपनी आ, कुछ एक्टिविटीज़ को खुद ही करने लगते हैं, जैसे खाना खाना या खिलौने से खेलना या कपड़े पहनना, ये सारी चीज़ें, उन चीज़ों को वो प्राथमिकता देने लगते हैं कि वो काम वो अब स्वयं कर सकते हैं। तो उनके अंदर स्वायत्तता वाली थोड़ी भावना आ जाती है। कुछ बच्चे शेम भी फील करते हैं इन चीज़ों से कि मतलब उन्हें कपड़े पहनाना है या कुछ अदर चीज़ें होती हैं, वो चीज़ें वो खुद ही करना चाहते हैं, दूसरों से कहने में शेम फील करते हैं। इस स्टेज में बच्चे अपनी स्वतंत्रता को ज़्यादा महत्व देते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे थर्ड थर्ड स्टेज इनकी जो है थ्री टू फाइव ईयर्स, यानी तीन से पाँच साल की। इनिशिएटिव एंड गिल्ट, मतलब वो पहल करते हैं और दोषित दोषित होते हैं, यानी पहल बनाम दोषित। इस स्टेज में बच्चे थोड़ा समाज से जुड़ते हैं, अपनी कुछ एक्टिविटीज़ को शुरू करते हैं, जैसे कि घर से बाहर जाके खेलना, दूसरे बच्चों के साथ, दूसरे लोगों से संपर्क बनाना, समाज से संपर्क बनाना, ये सारी चीज़ें बच्चे इस एज में शुरू कर देते हैं। बच्चों के दिमाग में समाज से रिलेटेड बहुत से ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो वो अपने मदर फादर से या अपने टीचर से पूछते हैं। उनकी इतनी क्यूरियोसिटी होती है वो चीज़ें जानने की कि वो बार बार उन्हीं चीज़ों को जब तक उसका आंसर उन्हें नहीं मिल जाता तब तक उस चीज़ को दोहराते रहते हैं। अगर उनसे कुछ कोई गलती भी हो जाती है तो वो उसे बताने में शेम फील करते हैं, उनको गिल्ट भी होता है कि मुझसे ये गलती हो गई है। उस टाइम उनके अंदर चालाकी नहीं होती कि हम उस चीज़ का ब्लेम किसी दूसरे के ऊपर डाल दें, वो गिल्ट फील करते हैं। नेक्स्ट स्टेज हम पढ़ेंगे फाइव टू ट्वेल्व ईयर्स की, जिसमें इंडस्ट्री वर्सेस इन्फीरियरिटी, इसमें है मेहनत बनाम हीनता, जिसमें बच्चे कॉम्पिटेंसी को, स्कूल को और स्पोर्ट्स को महत्व देते हैं। इस एज में बच्चे स्कूल से जुड़ते हैं, स्पोर्ट्स से जुड़ते हैं, स्कूल में जाके एक्टिविटीज़ करते हैं, अपने समाज से रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें उस समय वो जानते हैं। काफ़ी हार्डवर्क करते हैं अपनी स्टडी को लेके। अगर उनकी पॉजिटिव थिंकिंग होती है, वो अपने कैरियर को बनाने के लिए उत्सुक होते हैं काफ़ी। जैसे कोई उनसे पूछता है कि आप अपनी लाइफ में आगे क्या बनना चाहते हो, आफ्टर स्कूल या आफ्टर कॉलेज क्या करना चाहते हो आप, तो वो सारी चीज़ें बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ बताते हैं कि मैं डॉक्टर, इंजीनियर या कुछ भी ऐसा बनना चाहता हूँ।
बच्चों के अंदर हीनता कब आ जाती है? जब वो अपने आ, अपना पूरा बेस्ट देते हैं हर चीज़ में और उसको कोई भी क्रेडिट नहीं मिलता, तो उनके अंदर हीनता हीनता की भावना आ जाती है। उन्हें ऐसा फील होने लगता है कि हमें तो कोई इम्पोर्टेंस दे ही नहीं रहा। नेक्स्ट स्टेप में नेक्स्ट स्टेज में हम पढ़ेंगे एटीन टू फोर्टी ईयर्स के लिए इंटीमेसिस इंटीमेसी वर्सेस आइसोलेशन, मतलब मित्रता बनाम एकाकीपन या फिर अकेलापन। इसमें बच्चे लव रिलेशनशिप्स शिप्स में या फिर कोई दूसरे जेंडर के प्रति अट्रैक्ट होते हैं, रिलेशनशिप्स बनाने लगते हैं अदर जेंडर्स में, जैसे गर्ल है तो बॉय के साथ या बॉय है तो गर्ल्स के साथ। इसी एज के अंदर थोड़ा थोड़ा जब बच्चे कॉलेज वगैरह कर लेते हैं, अपने कैरियर में सेट हो जाते हैं, तो आफ्टर मैरिज वो अपने अपनी लाइफ को सेट करते हैं, हर चीज़ अपने हिसाब से करने लगते हैं, विकसित होते हैं, काफ़ी सफलता पाने के लिए उत्सुक होते हैं कि वो अपने कैरियर में सफल होते रहें, आगे बढ़ते रहें। एरिक्सन का मानना था कि हमें अगर एक सफलतापूर्वक जो एक संबंध होता है वो बनाने के लिए हमें उसके अंदर ऑनेस्ट रहना पड़ेगा, तभी हम उसको सफल बना सकते हैं उस रिलेशन को। तो इस एज में आफ्टर मैरिज लोग फ्रेंडशिप क्रिएट करते हैं अपनी फैमिली के साथ। अगर हम अच्छी तरीके से रह रहे हैं या फिर आ, हमारा बहुत फ्रेंडली बिहेवियर है तो वो आ, एक सफल रिलेशन होगा। कुछ लोग ये चीज़ें नहीं कर पाते तो वो आइसोलेट काफ़ी फील करते हैं कि उन, वो एक एकांत या अकेलापन महसूस कर रहे हैं। नेक्स्ट स्टेज में हम देखेंगे forty to sixty five years, इसके अंदर है जेनेटिविटी एंड स्टेगनेशन, यानी रचनात्मक रचनात्मकता बनाम स्थिरता। क्रिएटिविटी से हमारा मतलब है वो बहुत बहुत सी क्रिएटिविटीज़ करना चाहते हैं इस एज में जो वो अपनी लाइफ में पहले नहीं कर पाए। वो अडोलेसेंस के बाद या फिर अडल्ट एज में वो सोचते हैं कि हमें ये करना है अपनी लाइफ में, वो करना है। बहुत सारी प्लानिंग्स होती हैं लोगों की, लेकिन जब वो फैमिली क्रिएट हो जाती है उनकी पूरी आफ्टर मैरिज, तो वो उन चीज़ों को नहीं कर पाते। तो इस एज में लोग अपनी उन इच्छाओं को पूरा करना चाहते हैं जो वो अपनी लाइफ में नहीं कर पाए। क्रिएटिविटीज़ आती हैं उनके दिमाग में बहुत सारी, वो सोचते हैं कि किस तरीके से इन चीज़ों को पूरा किया जाए। इन एज में वो स्थिर हो जाते हैं, वो अपने लिए कुछ कर सकते हैं, अपने उद्देश्य को जो उन्होंने अपना बना रखा है एक उद्देश्य, उसके पीछे वो फिर लग जाते हैं कि हमें इस चीज़ को कंप्लीट करके ही दम लेना है। अब हमारी लास्ट स्टेज है सिक्सटी फाइव प्लस, यानी पैंसठ साल से ऊपर के जो लोग हो जाते हैं ओल्ड एज में। इसमें है ईगो एंटीग्रिटी वर्सेस डिस्पायर, यानी आ, संपूर्णता बनाम निराशा। इसमें रिफ्लेक्शन ऑन लाइफ होता है और विजडम पर ज़्यादा फोकस करते हैं इन एजेस में लोग। लाइक लाइक उनके आ, उनके सारे रोल्स फैमिली में एक तरीके से ख़त्म हो जाते हैं। रोल्स नहीं ख़त्म होते, हम ऐसा नहीं कह सकते कि रोल्स ख़त्म हो गए हैं, लेकिन जो उनकी जिम्मेदारियाँ हैं जैसे आफ्टर मैरिज बच्चों को पढ़ाना लिखाना, बच्चों की शादी करना, फिर अपनी फैमिली को सेट करना अच्छे तरीके से, देन उनका ये वर्क ख़त्म हो जाता है। तो जो अपने प्लानिंग के हिसाब से सारी चीज़ें कर पाते हैं वो बहुत ज़्यादा ही उत्साहित होते हैं उस चीज़ के लिए कि उन्होंने हर चीज़ संपूर्णता बिल्कुल अच्छे तरीके से की है। और जो लोग ये चीज़ें नहीं कर पाते उनको निराशा होती है कि वो डिस्पायर हो गए, ये ये चीज़ें नहीं कर पाए जो वो चाहते हैं। तो इन एजेस में वो आ, इन चीज़ों के लिए पछतावा करते हैं, जो उन्हें करना था वो अपनी लाइफ में कर नहीं पाते। तो ये कुछ पॉइंट्स थे हमारी एरिक्सन की थ्योरी के, जिसका नाम था psycho social development. तो ये सारे पॉइंट्स एरिक्सन ने इसलिए दिए क्योंकि इन पॉइंट से मतलब आप ये मान लीजिए कि बर्थ के बाद से ही आपकी लास्ट एज तक, जब तक आपका लास्ट टाइम नहीं आ जाता, आपकी लास्ट स्टेज नहीं आ जाती, तब तक आप सोसाइटी से ही बंधे रहते हैं। तो अलग-अलग एजेस में आपकी थिंकिंग चेंज होती है, आपकी एक्टिविटीज़ चेंज होती हैं, आप अपने कैरियर को बनाते हैं, देन उसके बाद आप अपनी फैमिली क्रिएट करते हैं। सारी चीज़ें स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक एरिक्सन ने सारी चीज़ें बताई कि आप एक childhood से आ, या फिर आप इन्फेंसी पीरियड ले लीजिए, शैशवावस्था, वहाँ से लेके ओल्ड एज यानी प्रौढ़ावस्था तक क्या-क्या चीज़ें अपनी लाइफ में करते हैं और हम समाज से क्या-क्या एक्सपीरियंसेस लेते हैं। तो ये थ्योरी हमारे यहाँ ख़त्म होती है और यहाँ पर ही हमारा साइकोलॉजी यानी childhood and growing up का फ़र्स्ट यूनिट समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें।